वैनगंगा नदी पुल पर तटबंधों को तत्काल हटाने की मांग को लेकर कल से अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन कर रहे प्रदर्शनकारियों की मांग पर किसी भी वरिष्ठ अधिकारी ने ध्यान नहीं दिया।
इसलिए आंदोलनकारियों ने कड़ी कार्रवाई की है। विस्तृत खबर यह है कि 2 फरवरी से मनसे युवराज माकपा प्रहार, माकपा शिवसेना, वृक्षावल्ली वन्य जीव संरक्षण समिति और अरमोरी ने संयुक्त रूप से 2 फरवरी से वैनगंगा नदी के तट पर दिन रात आंदोलन शुरू किया है। अरमोरी nagpur गढ़चिरौली राष्ट्रीय राजमार्ग पर वैनगंगा नदी पुल पर बना तटबंध अगस्त 2020 की बाढ़ में बह गया था। डेढ़ साल बीत जाने के बाद भी विभाग ने कोई कार्रवाई नहीं की है। इसके चलते इन हाईवे पर बड़ी संख्या में दुर्घटनाएं हो रही हैं। पिछले साल nagpur के एक युवक की वैनगंगा नदी में दीवार न होने से हादसे में मौत हो गई थी। आगे के खतरे को देखते हुए उन्हीं आंदोलनकारियों ने वैनगंगा नदी पर तटबंध निर्माण को लेकर दिसंबर 2020 में तत्कालीन जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा था। कलेक्टर ने इस पर संज्ञान लेते हुए 19 जनवरी 2021 को संबंधित विभाग को पत्र जारी कर पुल पर तटबंध ठीक करने का निर्देश दिया था। यह सवाल आंदोलनकारियों ने भी किया था। दो दिन बाद भी कोई तालुका अधिकारी बांध स्थल का दौरा नहीं किया, इसलिए आंदोलनकारियों ने आंदोलन को तेज करने की भूमिका निभाई है। कलेक्टर के पत्र पर संबंधित विभाग ने केले की एक टोकरी दिखाई और इस गंभीर मामले से आंखें मूंद ली। प्रदर्शनकारियों ने आगे दुर्घटनाओं को रोकने के लिए बार-बार सरकार से संपर्क किया था, लेकिन संबंधित विभाग के अफरा तफरी और असक्षम लापरवाही के कारण एक परिवार 2 फरवरी 2022 को दोपहर 12:30 बजे से दोपहर 1 बजे के बीच मोटरसाइकिल पर नैनपुर से गोगांव जा रहा था कि उसी वैनगंगा पुल पर भारी ट्रैफिक के कारण एक मोटरसाइकिल फिसल गई। सौभाग्य से उनकी किस्मत मजबूत थी, इसलिए वे कुछ समय के लिए बच गए, नहीं तो उन्हें भी तोड़कर नदी में बहा दिया जाता। प्रदर्शनकारी मौके से फरार हो गए और अपनी जान बचा ली। पवित्रा रंजीत बुनकर, मनसे जिला उपाध्यक्ष, शिवसेना तालुका अध्यक्ष महेंद्र शेंडे, युवरंग अध्यक्ष राहुल जुआरे, प्रहार जनशक्ति पार्टी के निखिल धार्मिक, भाकपा के शहर सचिव संजय वाकड़े, माकपा के जिला सचिव अमोल मार्कवार, प्रहार के रिंकी भाव झारकर, अनंत भोयर, हर्ष भोयर, केवल दुमाने, रितेश गिरडकर, आशुतोष गिरडकर, युवराज पडोले, राकेश सोनकुसारे, प्रशांत सोराटे, आप महादेव कोपुलवार ने लिया है। आरमोरी से INBCN NEWS के लिए हरेंद्र मरावी की रिपोर्ट।